Hello friends, welcome to Plantaholic by Swarnika. और आज हम डिस्कस करेंगे Malvaceae फैमिली के टू मेंबर्स को, Hibiscus rosa sinensis and the second one is Abutilon indicum. Last time हमने Malvaceae फैमिली के कैरेक्टर्स को तो डिस्कस कर लिया था, उसके मेंबर्स और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस हमारे पास बचती है डिस्कस करने के लिए। तो आज हम उसके टू मेंबर्स को डिस्कस कर रहे हैं, Hibiscus rosa sinensis and Abutilon indicum. So the first, आप इन दोनों के अंदर, ये जो दोनों मेंबर्स हैं जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं, इनके अंदर काफ़ी सारी सिमिलैरिटीज़ हैं, इनके कैरेक्टर्स में, अपीयरेंस में कई सारी सिमिलैरिटीज़ आपको देखने को मिलेंगी। और जो इस फैमिली के जितने भी मेंबर्स होते हैं उन सबके जो फ्लावर हैं वो देखने में सिमिलर होते हैं, सब में एक स्टेमिनल ट्यूब ही प्रेजेंट होता है, तो ये देखने में सिमिलर ही होते हैं almost everyone. So let's start. तो पहला मेंबर है Hibiscus rosa-sinensis. हैबिट की बात करते हैं, हैबिट होती है पेरिनियल ऑर्नामेंटल श्रब। पेरिनियल इसलिए क्योंकि वो एक, एक ईयर से ज़्यादा ग्रो कर सकता है, इसलिए उसे पेरिनियल बोलते हैं। और ऑर्नामेंटल श्रब इसलिए क्योंकि ऑर्नामेंटल इसको ज़्यादातर सजावट के लिए लगाया जाता है, क्योंकि इसके जो फ्लावर्स हैं वो काफ़ी ब्राइट कलर्ड हैं और काफ़ी शोई हैं, काफ़ी ब्राइट कलर्ड हैं, अट्रैक्टिव फ्लावर्स हैं, तो इसको सजावट के लिए लगाया जाता है स्कूल्स में एंड घरों में, इसलिए इसको ऑर्नामेंटल बोला जाता है। एंड श्रब इसलिए क्योंकि ये ना ट्री की कैटेगरी में आएगा और ना ये हर्ब की कैटेगरी में आएगा, तो ये श्रब की कैटेगरी में फॉल करता है। रूट्स की अगर बात करें, क्योंकि जो क्लास है, क्योंकि जो क्लास है वो डाइकोटिलेडॉन्स है, इसलिए रूट्स होंगी टैप एंड ब्रांच्ड। स्टेम की बात करते हैं तो स्टेम होती है erect, woody, branched, cylindrical, solid and glabrous. Glabrous का मतलब होता है कि जो स्टेम है उसके ऊपर हेयर प्रेजेंट नहीं होते, फ्री फ्रॉम हेयर, स्टेम के ऊपर कोई हेयर नहीं होंगे, इट इज़ ग्लेबरस। लीफ की बात करते हैं तो लीफ होती है पेटियोलेट, लीफ के पास होता है पेटियोल। लीफ होती है सिंपल, क्योंकि जो इंसीजन होता है वो मार्जिन को टच नहीं करता, तो लीफ मानी जाती है सिंपल। ऑल्टरनेट होती है लीफ, यानी कि ऑल्टरनेट इसलिए क्योंकि एक लीफ आप देखेंगे स्टेम के ऊपर, आप जब लीव्स का अरेंजमेंट देखेंगे तो एक लीफ राइट साइड होगी, एक लीफ लेफ्ट साइड होगी, एक राइट साइड, एक लेफ्ट साइड, तो इस तरीके से ऑल्टरनेट अरेंजमेंट हो जाता है। स्टिपुलेट, स्टिपुलेट होती हैं जो लीव्स होती हैं वो स्टिपुलेट होती हैं, लीव्स के नीचे एक स्टिपुल प्रेजेंट होता है। ओवेट शेप की होती हैं, ओवेट शेप की लीफ होती है, ओवेट शेप होती है एग लाइक, एग लाइक यानी कि ओवल भी आप समझ सकते हैं, ओवल शेप की लीफ होती है, इसलिए उसको ओवेट बोला जाता है। सीरेट, सीरेट जो है, सीरेट वर्ड जो है वो लीफ के मार्जिन को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ किया जाता है। जो लीफ का मार्जिन होता है वो टीथेड होता है, यानी कि उस पर टीथ निकले होते हैं, दांत निकले होते हैं, वो इंसा-, इंसाइज्ड होता है ना, इसलिए।
So it is serrate and glabrous वही अगेन जो लीफ है उस, उसके ऊपर कोई हेयर प्रेजेंट नहीं होती so it is called glabrous smooth होती है क्योंकि इस पर कोई हेयर प्रेजेंट नहीं है। एपेक्स जो है वो एक्यूट रहता है एक्यूट यानी कि पॉइंटेड एपेक्स होता है। Multi costate reticulate venation multi costate reticulate venation का मतलब होता है कि जो मिडरिब है वो एक से ज़्यादा होगी और रेटिकुलेट वेनेशन है यानी कि जो वेनेशन है वो आपका कैसा रहेगा? नेट लाइक जो वीन्स हैं वो नेट लाइक अरेंजमेंट में अरेंज होंगी। दो टाइप के वेनेशन होते हैं ना, एक पैरेलल और एक रेटिकुलेट। तो पैरेलल वेनेशन में तो एक दूसरे के सामने सामने अपोजिट अपोजिट अरेंज होते हैं, लेकिन रेटिकुलेट में वो एक नेट लाइक स्ट्रक्चर उन्होंने फॉर्म कर रखा होता है। So it is multicostate reticulate venation. Inflorescence की बात करें तो इनफ्लोरेसेंस जो है वो होता है सॉलिटरी एक्सिलरी, यानी कि जो फ्लावर है वो अकेला ग्रो कर रहा है, सॉलिटरी बंच में ग्रो नहीं कर रहा, कई सारे दो तीन फ्लावर एक साथ नहीं निकल रहे, एक इकलौता फ्लावर एक साथ निकलता। और एक्सिलरी यानी कि वो एक्सिल में से निकलता है, स्टेम के एक्सिल में से निकलेगा, एक्सिल में से निकलेगा यानी कि साइड वाइज वो निकलेगा एक्सिल में से, एपेक्स पे नहीं होगा, एक्सिल से निकलेगा। फ्लावर जो होता है वो इब्रैक्टिएट होता है, उसके पास ब्रैक्ट नहीं होता, पेडिसिलेट होता है, फ्लावर के पास पेडिसिल होता है। एक्टिनोमॉर्फिक यानी कि रेडियल सिमेट्री होती है, हर्माफ्रोडाइट यानी कि बाइसेक्सुअल फ्लावर होता है, कंप्लीट यानी कि सारे प्ला आ, सारे पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं फ्लावर के। पेंटामेरस, पेंटामेरस यानी कि जो फ्लावर के पार्ट्स हैं वो फाइव और फाइव के मल्टीपल्स में होंगे। हाइपोगाइनस यानी कि सुपीरियर ओवरी, जो ओवरी है वो सुपीरियर होती है और फ्ला जो सुपीरियर वर्ड है वो ओवरी ओवरी के लिए यूज़ किया जाता है और हाइपोगाइनस फ्लावर के लिए। तो हाइपोगाइनस फ्लावर का मतलब हो गया जितने भी पार्ट्स होंगे फ्लावर के, फ्लावर के अंदर जितने भी पार्ट्स होते हैं, male part, female part, petals, वो सब जो है वो ओवरी के नीचे अटैच होंगी, ओवरी के नीचे से अटैच होंगी, इसलिए उसको फ्लावर को बोला जाएगा हाइपोगाइनस। एपिकैलिक्स की बात करते हैं तो देखिए ब्रैक्ट तो यहाँ पर नहीं है, लेकिन ब्रैक्टियोल्स होते हैं। ब्रैक्टियोल जैसे कि मैंने आपको बताया था कैलिक्स के नीचे, जब फ्लावर में कैलिक्स के जस्ट नीचे एक लीफ लाइक अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं तो उनको ब्रैक्टियोल्स बोलते हैं। तो यहाँ पर ब्रैक्टियोल्स का एक पूरा का पूरा वर्ल होता है फाइव, जिसके अंदर फाइव टू सेवन ब्रैक्टियोल्स होते हैं जो कि कैलिक्स के अराउंड प्रेजेंट होते हैं, ग्रीन कलर के ही होते हैं। कैलिक्स की अगर आप बात करें तो कैलिक्स में भी आपको फाइव सेपल्स देखने को मिलेंगे। गैमोसेपेलस होता है, क्योंकि गैमोसेपेलस का मतलब होता है जो सेपल्स है वो यूनाइटेड होती हैं, yes they are united at the base. And campanulate, campanulate का मतलब होता है बेल शेप। आप इसके कैलिक्स को देखिएगा आपको वो बेल शेप दिखाई देगा। अभी इस टाइम पर हिबिस्कस का फ्लावर ग्रो नहीं करता, वरना मैं आपको शो करती हूँ इसके पार्ट्स को। सो वो अभी हम देख नहीं सकते हैं, but you must remember this and try to search for this. When you will find a, a flower of hibiscus, you must try to find all these characters. Campanulate हो गया, आ, उसके बेल शेप, जो बेल शेप का होता है, घंटी जैसी शेप होती है उसकी, बेल शेप होती है कैलिक्स की, तो उसे कैम्पेन्यूलेट कहा जाता है। वेलवेट एस्टिवेशन, वेलवेट एस्टिवेशन आप समझते होंगे, यानी कि वेलवेट एस्टिवेशन हो गई।
This one is velvet aestivation. This one is velvet aestivation in which the sepals are not overlapping each other. This is velvet aestivation. Corolla की बात करते हैं। कोरोला के अंदर फाइव पेटल्स होते हैं, पॉलीसेपेलस होता है, यानी कि जो पेटल्स होती हैं वो फ्री होती हैं, वो एक दूसरे के साथ फ्यूज्ड नहीं होती, लेकिन आप देखेंगे कि स्लाइटली यूनाइटेड होंगी, बेस में वो एक दूसरे के साथ थोड़ी सी जुड़ी हुई होंगी, यूनाइटेड होंगी। और कोरोला का कलर रेड होता है। ट्विस्टेड एस्टिवेशन, ट्विस्टेड एस्टिवेशन में क्या होता है, ट्विस्टेड एस्टिवेशन में एक साइड जो होता है पेटल का वो बाहर होता है और जो दूसरा साइड होता है वो अंदर होता है। एक साइड बाहर और एक साइड अंदर। एक मिनट, इसको ड्रॉ करते हैं हम। तो एक साइड आपको अंदर लेना है, एक और एक साइड बाहर लेना है। तो ये हमारा हो गया बाहर, तो ये वाला जाएगा अंदर, और ये वाला हो गया बाहर, तो ये वाला जाएगा अंदर। फिर हम इसको रखेंगे बाहर और इसको इस तरीके से, इस तरीके से आपको देखना है कि एक मार्जिन अगर अंदर है, एक मार्जिन अंदर है तो एक मार्जिन बाहर होगा, एक मार्जिन अंदर है तो एक बाहर होगा। This is called, uh, twisted aestivation, this is twisted aestivation. अब एंड्रोशियम की बात करते हैं। एंड्रोशियम के अंदर स्टेमिन्स इनडेफिनेट होते हैं, यानी कि उनका नंबर कोई फिक्स्ड नहीं है। मोनोअडेल्फस, मोनोअडेल्फस का मतलब क्या होता है, मोनोअडेल्फस का जब फिलामेंट्स जो होती हैं, जब फिलामेंट्स एक दूसरे के साथ फ्यूज्ड होती हैं और एंथर्स फ्री होते हैं, फिलामेंट्स एक दूसरे के साथ फ्यूज होती हैं, तो उस कंडीशन को बोला जाता है monoadelphous condition. The staminal tube is united at the base of the corolla. जो स्टेमिनल ट्यूब होता है वो कोरोला के बेस पर यूनाइटेड होता है। स्टेमिनल ट्यूब आप यहाँ पर देख सकते हैं, स्टेमिनल ट्यूब की पिक्चर है, और ये जो, ये वाला जो पार्ट है, this is, these all are anthers and this is stigma of the ovary, this is the stigma of the ovary, whereas all these are the anthers. और ये जो पूरा ट्यूब है, इस पूरे ट्यूब को स्टेमिनल ट्यूब कहा जाता है। यही होता है स्टेमिनल ट्यूब, और ये कोरोला के बेस पर यूनाइटेड होता है, कोरोला से यूनाइटेड होता है एट द बेस। मोनोथीकस, जो एंड्रोशियम है वो मोनोथीकस होता है, यानी कि उसके अंदर एक ही थीका होता है, और थीका एक है तो पॉलन सेक्स कितने होंगे, टू। एंथर्स जो है वो येलो कलर के होते हैं, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं इस पिक्चर में एंथर्स आपको येलो कलर के साफ-साफ नजर आ रहे हैं। एक्सट्रोस कंडीशन, यानी कि जब एंथर्स बस्ट होते हैं, पॉलन ग्रेन्स रिलीज करते हैं, तो ये इनका जो फेस है वो ओवरी की तरफ नहीं होता, ओवरी की तरफ नहीं होता। और आप इस पिक्चर में देख भी सकते हैं स्टिग्मा यहाँ पर है, मतलब ओवरी की तरफ नहीं होता है, आप कह सकते हैं कि स्टिग्मा की तरफ नहीं होता, इनका फेस जो है वो फीमेल पार्ट की तरफ नहीं होता। तो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं क्योंकि ये जो एन, ये जो एंथर्स हैं ये ट्रांसवर्सली अटैच हैं, तो ये साइड वाइज निकल रहे हैं, तो इनका जो फेस है वो उसकी तरफ, स्टिग्मा की तरफ, ये स्टिग्मा को फेस नहीं कर रहे हैं। So this condition is called extrorse. Transversely attach है फिलामेंट के साथ। Spiny pollen grains, pollen grains जो है वो स्पाइनी होते हैं।
गाइनोशियम फीमेल पार्ट की बात करते हैं, पेंटाकार्पलरी, यानी कि पेंटाकार्पलरी होता है, फाइव कार्पल्स होती हैं, सिनकार्पस, कार्पल्स एक साथ एक दूसरे के साथ फ्यूज्ड होती हैं। ओवरी सुपीरियर होती है, आप ओवरी जो है वो सुपीरियर होती है। सुपीरियर ओवरी का मतलब क्या हो गया, जो बाकी के जितने भी प्लांट्स पार्ट्स हैं वो सब इसके नीचे अटैच होंगे। पेंटालोक्यूलर, जो ओवरी है वो पेंटालोक्यूलर है, यानी कि उसके अंदर पांच लोक्यूल्स होंगे। एक्साइल प्लासेंटेशन, प्लासेंटेशन एक्साइल होता है, many ovules in each locule, हर एक लोक्यूल में कई सारे ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। एक्साइल प्लासेंटेशन का मतलब क्या होता है, जब ओव्यूल्स जो है वो एक सेंट्रल एक्सिल के अराउंड अटैच होते हैं, so it is called axile placentation. यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पिक्चर में, आपको अगर विजिबल हो रहा हो तो यहाँ पर इसके सेंटर में एक एक्सिल जा रही है, सेंटर से एक एक्सिल जा रही है, यहाँ पर सेंटर से एक एक्सिल जा रही है और उसी के अराउंड सारे जो ओव्यूल्स हैं वो अटैच हैं। ये जो वाइट कलर के आप देख सकते हैं, these are ovules, जो कि ये इस ये जो पिक्चर है इसमें आप एक्साइल प्लासेंटेशन को समझ सकते हैं। एंड स्टाइल फाइव, स्टाइल जो है वो फाइव होते हैं, लॉन्ग होते हैं, पासिंग थ्रू स्टेमिनल ट्यूब। इस पिक्चर में देखिए आपको ये जो पार्ट दिखाई दे रहा है, ये जो पार्ट दिखाई, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, these are style, और ये तो आपका फिर स्टिग्मा है ही। तो स्टाइल जो है वो फाइव होते हैं और स्टेमिनल ट्यूब से पास हो रहे होते हैं। ये स्टेमिनल ट्यूब से पास होते हुए आ रहे हैं तो स्टेमिनल ट्यूब से पास होते हैं। और स्टिग्मा भी फाइव होते हैं। कैपिटेट, यानी कि स्टिग्मा की जो शेप होती है वो कैपिटेट होती है, कैप लाइक होती है। This is the shape of stigma, capitate, cap like and covered with velvety growth. आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं, वेलवेटी लग रहे हैं देखने में और टच करने में भी देख होते वेलवेटी हैं, ये वेलवेटी ग्रोथ ग्रोथ होती है इनकी। फ्रूट जो है वो कैप्सूल है, इनका जो फ्रूट रहता है वो कैप्सूल रहता है। और सीड्स जो है वो एक्सा एल्ब्यूमिनस होती हैं। एक्सा एल्ब्यूमिनस यानी कि विदाउट एल्ब्यूमिन, सीड के अंदर एल्ब्यूमिन प्रेजेंट नहीं होता, एंडोस्पर्म प्रेजेंट नहीं होता, तो सीड्स जो है वो एक्सा एल्ब्यूमिनस होती हैं। और ये इसका फ्लोरल फॉर्मूला हो गया, ebracteate, actinomorphic, bisexual, epicalyx present है। इब्रैक्टिएट हमने क्यों लिखा है, क्योंकि ब्रैक्ट प्रेजेंट नहीं है। फिर कैलिक्स जो है उसको फाइव लिखा है हमने वहाँ पर और उसको ब्रैकेट में बंद किया है क्योंकि वो गैमोसेपेलस होता है। फिर कोरोला फाइव है, एंड्रोशियम इंडेफिनेट है, और कोरोला और एंड्रोशियम के ऊपर हमने एक आर्क बनाई हुई है। क्यों, ये आर्क किस किस चीज़ को शो कर रही है, एपिपेटैलस कंडीशन को शो कर रही है। यस, यहाँ पर एपिपेटैलस कंडीशन होती है। मैंने आपको बताया ना कि जो स्टेमिनल ट्यूब है वो बेस पर अटैच होता है कोरोला के साथ, एपिपेटैलस कंडीशन is there. और गाइनोशियम में सुपीरियर ओवरी होती है, फाइव पेंटाकार्पलरी होता है, इसलिए फाइव यहाँ पर लिखा है। और क्या कंडीशन बताई थी, सिनकार्पस, इसलिए वो ब्रैकेट में क्लोज है। ये इसका फ्लोरल डायग्राम है। ये जो सबसे बाहर सबसे बाहर वाला जो वर्ल आप देख रहे हैं ये ब्रैक्टियोल्स को शो कर रहा है, ये अंदर सेपल्स को शो कर रहा है, ये अंदर पेटल्स को शो कर रहा है। पेंटालोक्यूलर ओवरी भी देख सकते हैं और एक्साइल प्लासेंटेशन भी इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हैं।
और ये जो आपके, ये आपके हो गए आपके एंथर्स, जो कि एंड हाँ एंथर्स हो गए जो कि स्टेमिन्स हो गए जो कि स्टेमिन्स हो गए जो कि इंडेफिनेट होते हैं number. Let's move on to our next member which is Abutilon indicum. अब हम Abutilon indicum को डिस्कस करते हैं। तो इस पिक्चर में आप Abutilon indicum को देख सकते हैं। इसको कॉमनली कंगी बोला जाता है। It is commonly known as Kangi in Hindi. तो कंगी नाम, कंगी नाम का नामक प्लांट है ये। हैबिट इसकी पेरिनियल हब है भाई, इसके और हिबिस्कस के कई सारे कैरेक्टर्स मिलेंगे, ऑलमोस्ट मिलेंगे I mean. तो पेरिनियल हर्ब है और अंडर श्रब, it ये अंडर श्रब में आता है और हर्ब की कैटेगरी में भी आप इसको रख सकते हो और अंडर श्रब की कैटेगरी में भी। रूट्स की बात करें तो रूट्स जो हैं वो टैप होती हैं और ब्रांच होती हैं। स्टेम इरेक्ट होती है, ब्रांच्ड भी होती है, हर्बेशियस होती है, because ये हर्ब है तो आपकी जो स्टेम है वो हर्बेशियस रहेगी, वुडी नहीं होगी, सॉलिड होगी, हेयरी होगी और ग्रीन इन कलर होगी। लीफ जो है वो पेटियोलेट होती है, सिंपल होती है, ऑल्टरनेट होती है, ब्रॉडली कॉर्डेट। कॉर्डेट जो है देखो वहाँ पर जो हिबिस्कस के अंदर जो शेप थी वो कौन सी थी, ओवेट, और यहाँ पर जो शेप है वो कॉर्डेट है। कॉर्डेट शेप जो होती है, कॉर्डेट शेप को आप समझेंगे, कॉर्डेट शेप को आप समझ सकते हैं जैसे पान के पत्ते की शेप होती है ना, वैसी शेप होती है कॉर्डेट, उस शेप को कॉर्डेट कहा जाता है। जैसे कि अगर मुझे आपको ड्रॉ करके बतानी हो तो ये जो शेप होती है इस शेप को कॉर्डेट कहा जाता है, इस शेप को कॉर्डेट कहा जाता है। जो हार्ट शेप होती है, इस शेप की जो लीफ होती है वो कॉर्डेट होती है। तो इसमें जो लीफ है Abutilon indicum में जो लीफ है वो कॉर्डेट होती है। एपेक्स इसका एक्यूट होता है, देखिए मैंने एक्यूट एपेक्स बनाया है। और सीरेट मार्जिन, मैंने यहाँ पर सीरेट मार्जिन नहीं बनाया। मार्जिन जो होता है वो इसका भी सीरेट होता है। सीरेट यानी कि इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से कुछ मार्जिन रहता है, टीथेड होता है, टीथ उसके ऊपर मार्जिन के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। This is called serrate condition, ठीक है। Multicostate reticulate venation, more than one midrib are midribs are present. Inflorescence solitary axillary cyme. Flower, flower की बात, फ्लावर की बात करें तो ब्रैक्टिएट होता है इसके अंदर, Abutilon indicum के अंदर ब्रैक्ट प्रेजेंट है। पेडिसिलेट होता है, पेडिसिल उसके पास होता है। एक्टिनोमॉर्फिक, रेडियल सिमेट्री होती है, हर्माफ्रोडाइट बाइसेक्सुअल होता है, कंप्लीट होता है, पेंटामेरस होता है, यानी कि जो पार्ट्स हैं वो फाइव और फाइव के मल्टीपल्स में रहेंगे, हाइपोगाइनस होते हैं। देखिए आप देख रहे हैं सारे कैरेक्टर्स सिमिलर हैं, इसलिए मैं इनको एक्सप्लेन भी नहीं कर रही हूँ बार बार, क्योंकि ये सारे सिमिलर हैं। कैलिक्स जो है वो सेपल्स फाइव रहते हैं, गैमोसेपेलस होता है, ग्रीन कलर का होता है और वेलवेट एस्टिवेशन होती है। कोरोला के अंदर भी पेटल्स फाइव होते हैं, पॉलीपेटेलस होता है, फ्री पेटल्स होती हैं लेकिन स्लाइटली यूनाइटेड होती हैं बेस पर। यहाँ पर कोरोला का कलर येलो होता है, इसके फ्लावर का येलो या फिर आप ऑरेंज समझ सकते हैं, ऑरेंज टाइप का कलर होता है। ट्विस्टेड एस्टिवेशन होती है कोरोला में भी। एंड्रोशियम में स्टेमिन्स इंडेफिनिट, वही monoadelphous forming Staminal tube, filaments fused होते हैं, एंथर्स फ्री होते हैं, इसलिए मोनोडेल्फस कंडीशन और स्टेमिनल ट्यूब प्रेजेंट होती है। एपिपेटेलस यानी कि जो ये जो स्टेमिनल ट्यूब है ये कोरोला के साथ फ्यूज होगा बेस पर, इसलिए एपिपेटेलस कंडीशन है। एंथर्स मोनोथीकस है। रेनीफॉर्म, रेनीफॉर्म का मतलब क्या होता है? किडनी शेप्ड। बेसिफिक्स्ड होते हैं। बेसिफिक्स्ड का मतलब क्या होता है? बेसिफिक्स्ड का मतलब होता है कि जो फिलामेंट है वो एंथर्स के बेस से अटैच होगी, सिर्फ और सिर्फ बेस से, उस कंडीशन को बेसिफिक्स्ड कहते हैं। डेसाइज लॉन्गिट्यूडनली, और लॉन्गिट्यूडनली वो जो बस्ट करेगा जब एंड्रोशियम तो वो लॉन्गिट्यूडनली करेगा, लेंथ वाइज करेगा। जैसे कि मैं आपको बता ही देती हूँ लॉन्गिट्यूडनली, जैसे ये आपका एंथर है तो ये जब बस्ट होगा ये लॉन्गिट्यूडनली लेंथ के अलोंग बस्ट होगा। This condition is called longitudinally. Gynoecium polycarpellary, कई सारी कार्पल्स होती हैं, वहाँ पर था पेंटाकार्पलरी और यहाँ पर है पॉलीकार्पलरी। सिनकार्पस फ्यूज्ड होती है, मल्टीलोक्यूलर, कई सारे लोक्यूल्स होते हैं, वहाँ पर पेंटालोक्यूलर था लेकिन यहाँ पर मल्टीलोक्यूलर। ओवरी जो है वो सुपीरियर होती है, एक्साइल प्लासेंटेशन होता है, स्टाइल लॉन्ग होता है और स्टिग्मा कैपिटेट यानी कि वही कैप शेप। फ्रूट जो है वो होता है कार्सेरुलस। कार्सेरुलस का मतलब क्या होता है? वही मैंने जो आपको लास्ट टाइम बताया था, कार्सेरुल कार्सेरुलस फ्रूट क्या होता है, इसका मतलब वो जो होता है वो फ्रूट है, जो फ्रूट है वो छोटे छोटे मेरीकार्प्स की फॉर्म में होगा, यानी कि छोटे छोटे मेरीकार्प जो फ्रूटिलेट्स होंगे, छोटे छोटे मेरीकार्प्स वो मिलकर एक फ्रूट बनाएंगे और वो वन सीडेड होंगे। That's why it is called carcerulus. और कैप्सूल भी आप बोल सकते हैं, कैप्सूल टाइप का फ्रूट भी प्रेजेंट होता है। सीड्स जो है वो एग्जा एल्ब्यूमिनस होती हैं, एल्ब्यूमिन उनके अंदर एबसेंट होता है। और ये इसका फ्लोरल फॉर्मूला हो गया, bracteate, actinomorphic, bisexual, calyx five, और ब्रैकेट में बंदे तो कंडीशन कैसी होगी, gamosepalous. Corolla five, androecium indefinite, epipetalous के लिए एक आर्क बनाई है ऊपर, और gynoecium ovary superior slender line है और इंडेफिनिट वो पॉलीकार्पलरी, इसलिए यहाँ पर भी इनफाइनाइट का साइन बनाया हुआ है। और ये इसका आप डायग्राम समझ सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ब्रैक्टियोल्स इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होते, इसलिए यहाँ पर ब्रैक्टियोल्स को ड्रॉ नहीं किया गया है, लेकिन ब्रैक्ट प्रेजेंट है इसलिए ब्रैक्ट को ड्रॉ किया गया है। सो, इस तरीके से हमारे दोनों मेंबर्स फिनिश होते हैं। हमने दोनों मेंबर्स को डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस को डिस्कस करेंगे। And I hope you like this video, so don't forget to click the subscribe button. Till then keep studying and keep liking the videos. Thank you.